नमस्कार, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। आज मैं आपके लिए एक लेटेस्ट जॉब अपडेट लेके आऊँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। जैसे कि आपको पता है कि हमारे डाक विभाग के अंदर टेंथ पास जो स्टूडेंट है उनके लिए डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होता है। तो डाक विभाग जो gds की भर्ती होती है, ग्रामीण डाक सेवा, उसके बारे में बात करेंगे कि कितनी पोस्टें निकली हुई है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कौन अप्लाई कर सकता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, काम क्या होता है, सैलरी कितनी मिलती है, हर एक चीज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और मेरे साथ आखिरी तक जुड़े रहें। आप हमारा व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब बात करते हैं सबसे पहले जो gds की भर्ती होती है, ग्रामीण डाक सेवा जो पोस्ट ऑफिस में निकलती है, इसके बारे में बात करेंगे। अलग-अलग तरह की भर्ती निकलती है, असिस्टेंट की भी निकलती है, एमटीएस की निकलती है, क्लर्क की निकलती है, बट अपन आज इस वीडियो में ओनली gds के ही बारे में बात करेंगे। अगर मैं टोटल पोस्टों की बात करूं कि टोटल पोस्टें कितनी आनी है इस बार, तो टोटल पोस्टें इस बार चालीस हजार प्लस पोस्टें आने की उम्मीद है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि आने की उम्मीद है, कब तक आएगी, तो वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। आप मेरे साथ आखिरी तक बने रहे। जैसे कि आपको पता है इस भर्ती की क्वालिफिकेशन क्या है। क्वालिफिकेशन में इस भर्ती का क्या है, टेंथ पास चाहिए। और बहुत सारे बोर्ड है, स्टेट है जिनके टेंथ के रिजल्ट आ चुके हैं और काफ़ी स्टेट है या काफ़ी बोर्ड है उनके अभी टेंथ के रिजल्ट नहीं आए। जब सभी बोर्ड के सभी स्टेट के टेंथ के रिजल्ट आएगा तभी ये भर्ती का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। मतलब इस भर्ती का नोटिफिकेशन आपको कब तक देखने को मिलेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। और एज लिमिट की बात करूं, एज लिमिट क्या रहेगी, एज लिमिट इसमें रहती है अठारह से पैंतीस साल रहती है। अगर आप किसी कैटेगरी के हो, जैसे एस सी एस टी वाले हो या ओबीसी वाले हो, तो एस सी एस टी को तो पाँच साल की छूट मिलती है और ओबीसी को तीन साल की छूट मिलती है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग एज रिलैक्सेशन आयु सीमा में छूट रहती है। अब बात करते हैं कि इसमें काम क्या होता है, फॉर्म की फीस कितनी है और सैलरी कितनी मिलेगी और सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है। अगर मैं फॉर्म फीस की बात करूं तो फॉर्म फीस इसमें मात्र सौ रुपये रहने वाली है। अगर आप फीमेल हो, अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हो तो आपकी जीरो रुपये फॉर्म फीस रहने वाली है। तो जिन कैंडिडेट ने टेंथ पास कर लिया है या जिनका टेंथ का रिजल्ट आने वाला है, अच्छे परसेंटेज आएंगे, तो ये फॉर्म जरूर फिल करना, क्योंकि मात्र सौ रुपये है और बहुत सारे कैंडिडेट की तो फीस भी नहीं लगने वाली है। अपन बात करते हैं, एज लिमिट की बात होगी, क्वालिफिकेशन की बात होगी, अब बात करते हैं पोस्ट की और सिलेक्शन प्रोसेस की। कितनी पोस्टें निकलेगी और क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, ये मैं आपके साथ डिस्कस करूं। इसमें टोटल चालीस हजार पोस्टें आने वाली है, क्योंकि जब ये पोस्टें आती है तो पैंतीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार ऐसे ही पोस्टें आती है। ये ऑल ओवर इंडिया आती है, पूरे भारत में आती है, ऑल ओवर इंडिया में पोस्टें निकलती है ये, और ये स्टेट वाइज पोस्टें निकलती है। मान लो राजस्थान के अंदर इसके से अंदर कितनी पोस्टें मिली, मान लो तीन हजार राजस्थान की हो गई। बिहार की बात करें तो ऐसे अलग-अलग स्टेट की रहती है, पाँच हजार बिहार की मान लो। इसी तरह दिल्ली की बात करते हैं अपने, तो दिल्ली की मान लो पंद्रह सौ पोस्टें दिल्ली की हो गई। ये टोटल पोस्टें आती है ऑल ओवर इंडिया आती है। और अगर आप इसके अंदर जॉब लगाना चाहते हो तो आपको मैं एक बात बताता हूं, ध्यान रखना ये बात, क्योंकि अगर आप इसके अंदर अप्लाई करो तो ऐसे मत करना कि इस स्टेट के अंदर पोस्टें ज़्यादा है तो मैं इस स्टेट में ही अप्लाई करूंगा। आपको सिर्फ कहाँ पे अप्लाई करना है, अपने ही पोस्ट में अप्लाई करनी है। आपको अपने ही पोस्ट में ये फॉर्म फिल करना, सॉरी अपने ही स्टेट में फॉर्म फिल करना है। इसका मेन रीजन ये है, जब आप अप्लाई करोगे तो ये जो आपकी जॉब रहेगी वो ग्रामीण विभाग के अंदर रहने वाली है, क्योंकि इसका नाम ही gds है, ग्रामीण डाक सेवा है। अगर आप फीमेल कैंडिडेट हो तो आप तो भूल के भी अदर स्टेट में अप्लाई ना करना, अपने स्टेट में ही अप्लाई करना है, क्योंकि अगर आप फीमेल कैंडिडेट हो तो आपको मोस्टली चांसेस है कि आपको जब जॉब मिलेगी ऑफिस के अंदर मिलेगी, आपको फील्ड के अंदर नहीं जाना है। मेल कैंडिडेट कोई फील्ड के अंदर जाने का होता है, फीमेल कैंडिडेट को नहीं भेजा जाता है। ठीक है, ये आपको स्टेट वाइज अपने स्टेट में अप्लाई करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपके स्टेट की हर एक स्टेट की अलग-अलग कट ऑफ बनाई जाएगी टेंथ के नंबरों के अकॉर्डिंग। जब आपके टेंथ के नंबर होंगे उसके अकॉर्डिंग हर एक स्टेट की अलग-अलग कट ऑफ बनेगी। मान राजस्थान में कितने बच्चे अप्लाई कर रहे हैं, बिहार में कितने कर रहे हैं, यूपी में कितने कर रहे हैं, तो हर एक स्टेट की अलग-अलग कट ऑफ जाएगी। उसके बाद आपका डीवी होगा और उसके बाद आपका डायरेक्ट सिलेक्शन हो जाएगा। मतलब आपका इसमें कोई एग्जाम नहीं होने वाला है, कोई नो एग्जाम, मतलब कोई एग्जाम इसके अंदर आपका नहीं होने वाला है, ना ही कोई इंटरव्यू होने वाला है। डायरेक्ट कट ऑफ के बाद डीवी होगा और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ये तो हो गई बात इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की और एग्जाम के पैटर्न की या कट ऑफ की बात हो गई। नेक्स्ट बात करते हैं कि स्टेट वाइज वैकेंसी की बात होगी, क्वालिफिकेशन की बात होगी, आयु सीमा की बात हो गई। अब मैं बात कर लेता हूं कि ये इसमें आपको सैलरी कितनी मिलेगी? स्टार्टिंग सैलरी इसमें आपको उन्नीस हजार रुपये मिलने वाली होती है। एक अच्छी खासी सैलरी है। जब आपका धीरे धीरे टाइम निकलता है, आपका प्रोबेशन पीरियड खत्म होता है, आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है और आपकी सैलरी बढ़ती जाती है और बढ़ते बढ़ते ये तिरसठ हज़ार रुपये तक सैलरी रेज हो जाती है। और हमेशा आपकी जॉब कोई ग्रामीण फील्ड के अंदर नहीं रहती है, इसका आपका प्रमोशन भी होता है डिपार्टमेंट के अंदर, धीरे धीरे आपको ऑफिस जॉब भी मिलती है। अगर आप किसी अदर एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो तो भी साथ में आप अदर एग्जाम की भी तैयारी कर सकते हो, क्योंकि इसमें जो काम रहता है आपका मात्र जो वर्किंग आवर्स रहते हैं मोस्टली चार से पाँच घंटे का ही काम रहता है, चार से पाँच घंटे के काम रहता है। आप सोच रहे होंगे मैं ऐसे क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मेरे फ्रेंड सर्किल में बहुत सारे दोस्त लगे हुए हैं, तो उनसे बातचीत करने पता लगा है क्योंकि इनका काम क्या होता है, स्टार्टिंग में डाक का वितरण करना होता है, या ऑफिस में जाके अपने एरिए की या अपने पोस्ट ऑफिस की जो भी डाक होती है वहाँ ले जाके देनी होती है, और जो नई डाक आती है उनको वहाँ से छांट के निकाल के अलग करके और अपने एरिए में बांटने का काम होता है। मतलब थोड़ा सा चार से पाँच घंटे का ही मैक्सिमम काम होता है, ज़्यादा इसके अंदर काम नहीं होता है। ये तो हो गई वर्किंग की बात की काम क्या होता है, सैलरी क्या होता है, सिलेक्शन प्रोसेस की बात होगी और पोस्टें निकलेगी कैसे। तो कोई भी कैंडिडेट अगर अप्लाई करे तो आपको सिर्फ अपने स्टेट में ही अप्लाई करना है, जिससे आपको आगे फायदा हो। इसका मतलब ये है कि अगर, अगर आप अपने स्टेट में अप्लाई करोगे तो आपको नौकरी, आपकी जो जॉब है वो आपको अपने एरिया के आसपास, अपने आपके घर के आसपास, आपके डिस्ट्रिक्ट में, आपके तहसील में मिलेगी, जिसे आप अपने एरिया को जानते होंगे कि कौन सा गांव, कौन सा घर, किसकी डाक आई है, कहाँ पे देनी है, जिसमें आपको काफ़ी सुविधा होएगी। अगर आप किसी अदर स्टेट में अप्लाई कर दो, मान राजस्थान वाला बिहार में कर दे, दिल्ली में कर दे, तो वहाँ आपको काफ़ी परेशानी होने वाली है। एक तो वहाँ आप नए हो गए, आपको लोकल लैंग्वेज का डिफरेंस आएगा, आप एरिया को भी नहीं जानोगे, तो वो आपको वहाँ पे काफ़ी दिक्कत होने वाली है। इसमें आपको लोकल लैंग्वेज आना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं कि फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे। फॉर्म स्टार्ट होने की बात मैं बताऊं तो जैसे कि मैं आपको बता रहा कि सभी स्टेट या सभी बोर्ड का टेंथ का रिजल्ट आ जाएगा तब इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे। तो इसके फॉर्म स्टार्ट होने की जहां तक चांसेज है वो जून में इसके फॉर्म आने की पूरी पूरी संभावना है। जून 2024 में इसका नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। अगर जून में इसका नोटिफिकेशन जारी होगा तो फाइनल इसका प्रोसेस होगा। फाइनल प्रोसेस की बात करूं तो नवंबर 2024 तक इसका फाइनल प्रोसेस हो जाएगा। मतलब आपको नवंबर 2024 तक आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, क्योंकि काम बहुत फास्ट होता है इसके अंदर। डायरेक्ट कट ऑफ बेस पे तो ये भर्ती देनी होती है, कोई एग्जाम नहीं होता है। तो यही लेटेस्ट अपडेट थी। बहुत सारे कैंडिडेट इस चीज़ का इंतजार कर रहे थे कि डाक विभाग में नई भर्ती कब आएगी, तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप अपने रिजल्ट का वेट करो, अपने डॉक्यूमेंट तैयार रखो, जैसे ही इसकी भर्ती आएगी मैं आपको अलग से वीडियो बना के इन्फॉर्म करूंगा। तब तक आप हमारे साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।